जय श्री राम सभी भक्तों को जय माता की। फिर एक नई वीडियो के साथ आप सबके सामने हाजिर हो गए हैं और आज की जो हमारी वीडियो है इसमें हम जानेंगे कि कैसे अपना raksha Sutra स्वयं बना सकते हैं। क्या ये बहुत सारे लोगों का सवाल रहता है कि स्वयं कैसे अपना raksha Sutra तैयार करें, तो आज आपको इसी वीडियो पे जो है वीडियो मिलने वाली है, तो अंत तक बने रहिए, तभी आपको सारी वीडियो समझ में आती है। अगर वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक करें, Share करें, कमेंट करें और अगर आप हमारे चैनल पे पहली बार ही देख रहे हैं तो चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन है उसको प्रेस करें ताकि आने वाली हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले ही आपके फ़ोन में पहुंच जाए। चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। जय श्री राम जी।
जय श्री राम, जय श्री बालाजी महाराज। बाबा की असीम कृपा आप पर सदैव बनी रहे और मेरी माता जगत जननी माँ भवानी अम्ब के कृपा आपके परिवार पर सदैव बरकरार रहे और अन्नपूर्णा रूप में वास करे। क्या होता है कि हमारे जीवन में रक्षा का बहुत बड़ा महत्व है। रक्षा का महत्व जैसे कि रक्षाबंधन जो आ रहा है, रक्षाबंधन पे हम raksha Sutra बांधते हैं अपने भाई को ताकि वो हमारी रक्षा करे। ये एक किस्म का ये नहीं है, ये एक किस्म का रक्षा का है, समझ गए आप। हनुमान जी महाराज के चरणों में भी बंधन डाल इस प्रकार का सूत्र रख सकते हो कि आप हमारी रक्षा कीजिए। ये एक रक्षा का सूत्र है। जिस प्रकार से आपने महाभारत के युद्ध में देखा था कि द्रौपदी ने छोटी सी साड़ी का टुकड़ा जो था माधव को बांधा था, श्री कृष्ण भगवान को, और <clears throat> वासुदेव ने स्वयं भरी सभा, सभा के अंदर, भरी सभा में उसका चीर हरण होने से बचाया था। जब सभी लोग उनके, उसके खुद के स्वयं के पति जो थे वो भी नाकामयाब हो गए, जब वहाँ पे बड़े-बड़े योद्धा थे वो भी विफल हो गए, तब वहाँ पर स्वयं भगवान ने उन, उनकी रक्षा करी थी। तो इसी प्रकार से अगर हमारे जीवन के अंदर बहुत सारी कठिनाइयाँ उपलब्ध हैं और क्योंकि वो पथ पथ पर उत्पन्न होती रहती हैं, किसी न किसी प्रकार से, किसी की गृहस्थी में है, किसी के जीवन में है, किसी के ऊपर कोई करा कराई जो बार-बार करते हैं व्यक्ति, लेकिन वो करा कराई हट नहीं रही है, कोई व्यक्ति मानता नहीं है, तो आपने करना क्या है मैं आपको बता रहा हूं। आपने क्या करना है, आपने अपना स्वयं का raksha Sutra तैयार करना है। ये raksha Sutra किस प्रकार से तैयार होगा ये मैं आपको आज बताता हूं। raksha Sutra का मतलब जिस प्रकार से ऐसा जो धागा है, ये, ये धागा दिखने में एक धागा है, लेकिन जब इस धागे के अंदर प्रभु की कृपा वास करने लग जाती है, क्योंकि प्रभु जो है वो कण कण में वास करते हैं, और जब उन वो कृपा इस धागे के अंदर आ जाती है तो वो एक raksha Sutra में बन जाता है। अब ये raksha Sutra को हमने तैयार कैसे करना है, स्वयं अपने खुद के बल पर, अपने खुद की भक्ति पर तैयार किया हुआ raksha Sutra आपके ऊपर असीम कृपा बनाए रखेगा। क्यों? ये raksha Sutra आप अपने कारोबार के लिए भी तैयार कर सकते हो, अपने अनुज के लिए भी तैयार कर सकते हो, अपने बच्चों के लिए भी तैयार कर सकते हो, अपनी पत्नी के लिए भी तैयार कर सकते हो। ये raksha Sutra आप कई तरीके के तैयार कर सकते हो। ये नहीं कि एक ही एक ही raksha Sutra तैयार करना है, चाहे दस धागे आप तैयार कर लीजिए, चाहे बीस धागे तैयार कर लीजिए। और लेकिन उसी हिसाब से करना कैसे है, शक्ति किसी चीज में किस प्रकार से डाली जाती है। कहते हैं <clears throat> जब मूर्ति का मूर्ति बनाता है तब वो हर प्रकार की छैनी से उस मूर्ति का निर्माण करता है, उस पर पैर रखकर भी चढ़ता है। लेकिन जब वो मूर्ति एक मंदिर में स्थापित हो जाती है तो उसमें प्राण प्रतिष्ठित हो जाती है, उसमें प्रभु की कृपा आ जाती है। इसी प्रकार से जब ये एक धागा है और जब आप अपनी भक्ति और पूजा याचना से इसके अंदर एक प्रतिष्ठा कर दोगे तब एक ये raksha Sutra के रूप में तैयार हो जाएगा। इस raksha Sutra को तैयार कैसे करना है वो मैं आपको आज बताता हूं। जैसा कि आपको पता है कि Shivratri है, कल Shivratri है। Shivratri की आपको बहुत सारी ढेर सारी शुभकामनाएं एडवांस में ही मैं इस वीडियो में दे रहा हूं। तो उसी हिसाब से आपने करना क्या है, Shivratri के दिन आपने <clears throat> दीपक जलाना है शंकर भगवान के सामने और मां दुर्गा के सामने। विनय प्रार्थना करनी है, क्योंकि प्रार्थना के अंदर एक अपार शक्ति होती है। और इस प्रकार का raksha Sutra जिस भी व्यक्ति का आप तैयार कर रहे हो, शरीर से आपने पैरों से लेकर सिर तक का raksha Sutra तैयार करना है। और उस raksha Sutra के अंदर आपने नौ गांठें लगानी है, नौ गांठें लगानी है। वो नौ गांठें जो हैं दिव्य मंत्र से लगनी चाहिए। दिव्य मंत्र क्या है? माता के नवार्ण मंत्र से। माता के नवार्ण मंत्र में इतनी अपार शक्ति है जिसकी मैं अपने इस तुच्छ मुख के द्वारा वर्णन नहीं कर सकता, क्योंकि उसकी अगर कृपा बताने लग जाए तो समय का भाव कम हो जाएगा। तो नवार्ण मंत्र पे भी हमने वीडियो बना रखी है। माता के नवार्ण मंत्र जो है, ओम एम ह्रीम क्लीम चामुंडाय विच्चे, ओम एम ह्रीम क्लीम चामुंडाय विच्चे। इस मंत्र के आप ये मत देखो कि दो शक्तियों का मिलन का दिन है और तंत्र विद्या स्वयं शंकर भगवान को भूतनाथ भी कहा गया है, प्रेतों के राजा हैं और हर प्रकार के जितने भी अभद्र, जितनी भी क्रिया, तंत्र मंत्र, अघोर, चंडी, काली विद्याएं सब महादेव और मां काली से उत्पन्न है। तो आपके घर पे जितनी भी प्रकार की अभद्र शक्तियों को भेजा जाता है या कार्रवाई की जाती है और इस दिन raksha Sutra को तैयार किया जाए तो बहुत ही ज्यादा बहुमूल्य फल प्राप्त होगा आपको। लेकिन धारण कब करना है यह भी मैं आपको बताऊंगा। इस दिन आपने माता के थोड़ा समय दीजिए, रात्रि को ग्यारह बजे से लेकर सुबह के साढ़े तीन बजे तक आप अगर जाप करते हो नवार्ण मंत्र का, ओम एम ह्रीम क्लीम चामुंडाय विच्चे स्वाहा, इस मंत्र के जाप से आपको स्वयं महसूस होगा कि वाकई में भगवान के प्रति करी हुई पूजा याचनाएं कभी विफल नहीं जाती और समय बलवान होता है। जिस समय पर बैठकर आप इस मंत्र का जाप करोगे और जो धागा आपका होगा वो आपने प्रभु के श्री चरणों में अर्पण करना है। और जब प्रभात फेरा होने वाला हो, साढ़े तीन बजे के करीब आपने नौ घाटे तैयार कर देनी है और लगातार लगातार रोज ग्यारह मालाएं आपने रक्षाबंधन तक आपने कंटिन्यू माला का जाप रखना है। जिस दिन रक्षाबंधन है उसी दिन आप इस raksha Sutra को अपनी स्वयं की माता या अपनी पत्नी के माध्यम से अपने हाथों पर, अगर पति ने किया है तो पत्नी को बांध दे, अगर पत्नी ने किया है तो पति को। इसमें ये नहीं है <clears throat> ये जो रक्षाबंधन होता है भाई बहन का त्योहार तो है, लेकिन इसका मेन मकसद जो है रक्षा का सूत्र है, रक्षा करने का सूत्र है कि क्योंकि हम एक दूसरे की रक्षा है, परिवार एक दूसरे से बनता है, समझ गए, एक गठन से बनता है। उसी प्रकार से परिवार की समस्त व्यक्तियों की अगर रक्षा हो तो वो परिवार है। तो इसी प्रकार से आपने अपने परिवार का raksha Sutra भी तैयार कर सकते हो और अपना स्वयं का भी raksha Sutra तैयार कर सकते हो। और जब आप ये धारण करोगे लगातार आपने इस मंत्र का, जब तक आपके हाथ पे ये raksha Sutra बंधा हुआ है, आपने मंत्र का गुणगान नहीं बंद करना है। रोज की चाहे एक माला हो या उक्त पांच बार मंत्र का जाप करो, लेकिन अपने जीवन काल में मंत्र को धारण जरूर करना है। तो बोलिए जय माता की, जय श्री बालाजी महाराज। बाबा की असीम कृपा आपके परिवार पर सदैव बनी रहे और शंकर भगवान और माँ गौरी की कृपा आपके घर में हमेशा वास करे। जय माता की।